सभी को मेरा सादर प्रणाम। मेरा आज का विषय है कार्य करते करते प्रेम को विकसित करना। Developing love while serving others. आपके दिल तक पहुँचने का आज मेरा ये छोटा सा और पहला प्रयास है। काफ़ी सालों बाद ये प्रयास कर रही हूँ। जो भी अच्छा और सही होगा वो मेरे गुरुदेव से है और जो सही नहीं लगा वो मेरा है। प्रेम शब्द की पहचान हमें माँ के प्रेम से, माँ की पहचान माँ को देख के होती है। उसके बाद में माता पिता पिता, गुरु परिवार, पति, बच्चे आदि सबसे हमारी पहचान होने लगती है। इंडिविजुअल यानी वैयक्तिक स्व पे प्रेम करना। जब हम आईने में खुद को देखते हैं तो आपने अपने भौतिक शरीर को पहचानने लगते हैं, उसको संवारने में जुट जाते हैं। पंचेंद्रिय और ज्ञानेंद्रियों से सम्मिलित इस शरीर का पूरी तरह से उपयोग और विनियोग हम करने लगते हैं। इससे हमें जीवन में गति प्राप्त होती है, हमारे कार्यों को गति प्राप्त होती है। ये सब बताने का कारण ये है कि इन भौतिक, सूक्ष्म और कारण शरीर का पूरी पूरी उपयोगिता और विनियोग से ही हमारा कोई भी कार्य संपन्न होता है, हमारा जीवन संपन्न होता है, संपूर्ण होता है। धीरे धीरे जैसे हम परिवार में फैलने लगते हैं, हम सूक्ष्म शरीर का उपयोग करना जानने लगते हैं, जिससे हम ज्ञान प्राप्त करते हैं। सोचना, तर्क करना, नतीजे पर पहुंचना आदि ज्ञान प्राप्त करने लगते हैं। और अगर गुरु कृपा के संयोग से आत्मा की पहचान होने लगे तो हमारे जैसे भाग्यवान हम ही हैं। और इन तीनों शरीरों का योग्य उपयोग और विनियोग हमें किसी भी कार्य करते वक्त करने को आना चाहिए। वैसे पूज्य दाजी ने बताया ही है, कोई भी साहसिक कार्य कठिन प्रयत्न के बिना संभव नहीं होता। तीनों शरीरों के बारे में बारे में हमने अक्षर सत्य में पूज्य लालाजी साहब ने जो लिखा है वो पढ़ा है। आइए अब हम जानते हैं कि किसी भी कार्य या गुरु कार्य में आने वाली कुछ बाधाएं और विशेष गुण आत्मसात करने की ज़रूरतों पर हम नज़र डालेंगे। आप कहेंगे बाधा है क्यों, लेकिन वही हमारे रास्ते में प्रगति के रास्ते में आती है। सबसे पहले बाधा है आलोचना, किसी की आलोचना करना, ये दुर्गुण हमें हटाना रहे होगा। उस कार्य के बारे में अज्ञानता, व्यक्ति के बारे में अज्ञानता, बगैर पक्षपात का चुनाव करना, क्रोध और अहंकार। अहंकार तो ऐसी चीज़ है, हमेशा भौतिक दुनिया में हमारे अहंकार को पोषित किया जाता है। तो आध्यात्मिक पथ पर अहंकार को पूर्ण रूप से नष्ट किया जाता है या जाना चाहिए। परंतु हमें जब मालिक द्वारा कोई विशिष्ट काम सौंपा जाता है, तब पहला सर्प होता है, पहले ही अड़चन होती है जो हम आपके कार्य में बीच में आता है, वो है अहंकार। क्योंकि आप उसमें दूसरों को शामिल नहीं करना चाहते हो। आप ब्रह्म स्वरूप नाम आइडेंटिटी के लिए सोचते हो। बाद में जैसे जैसे आप उस काम के बारे में सोचते हो, मालिक और विश्वास के बारे में सोचते हो, तो धीरे धीरे आप खुद को भूलने लगते हो, खुद ही को भूलने लगते हो और अहंकार पे आप मात करते जाते हो और आगे बढ़ने लगते हो। ये नियम हर कोई काम को काम पर लागू होता है, फिर चाहे वो आपका आध्यात्मिक काम हो या अधिभौतिक कार्य हो। विशेष गुण आत्मसात करने के लिए जो ज़रूरतें हैं उसमें हम थोड़ी सी नज़र डालेंगे। पहले तो हमें स्वयं का अध्ययन करना चाहिए और किसी भी कार्य करने से पहले सबसे पहले गुरु स्मरण, प्रार्थना, जो हृदय की आवाज़ को बेहतर ढंग से सुनना होता है वो आपको करनी चाहिए। आत्मविश्लेषण, सच्चाई, शब्द ज्ञान, शब्द महात्म्य, प्रेम पूर्वक शब्दों का उपयोग बगैर किसी का दिल दुखाए करने को आना चाहिए। समय समय पर डायरी में लिखना या कार्य करते वक्त अपने अंतर्मन के विवेक से जुड़े रहना, ये सारी चीज़ें हमें आगे बढ़ने में साथ देती है। तीनों भौतिक, गतिशील, सूक्ष्म कारण शरीर का उत्तम उपयोग करके ही हम किसी कार्य में सफल हो पाते हैं। हम थोड़ी सी कार्य प्रणाली पर बात करेंगे, क्योंकि प्रेम विकसन विकसनशील क्रिया है, उसमें कोई इंजेक्शन तो नहीं है।
जब हम किसी कार्य पर परम पूज्य बाबूजी महाराज की नज़र से विचार करते हैं, उसकी कार्य प्रणाली पर कोई योजना बनाते हैं, चिंतन या मनन करते हैं, उसके बारे में ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, तब हमारे अंतर में कंपन उत्पन्न होते हैं। जब ये कंपन बढ़ते हैं, तब वे शक्ति शक्ति पैदा करते हैं या उत्पन्न करते हैं, जो ध्वनि के साथ बाहर फूट पड़ती है। ये कंपन अगर हमारे साथी व्यक्तियों में प्रेम के साथ फैल जाए, प्रसारित हो जावे, तो वो काम अच्छे प्रभाव में संपन्न होता है। परंतु ज़रूरी है उसमें आपका मैं, मेरा, अपना कोई मिश्रित ना हो, नहीं तो गड़बड़ हो जाती है। इसके लिए हमारे अंदर अच्छे विचार, अच्छी क्रिया शक्ति और अच्छे कंपन निर्माण होना आवश्यक होता है। और हमारे परम प्रिय बाबूजी महाराज ने पहले से ही ये सारे बीज बो के रखे हैं, लगा के रखे हैं, लेकिन उसकी सिंचाई तो हम प्रेम पूर्वक कर सकते हैं ना, ताकि वे अच्छे प्रभाव में पल सके, प्रसारित होवे, मानवता के लिए काम आ सके हैं। इंसान की कितनी आंखें होती है? दो, लेकिन वो सिर्फ भौतिक शरीर की। फिर हम अगर कहें कि सूक्ष्म शरीर यानी मन की कितनी आंखें होनी चाहिए, या कारण शरीर की यानी आत्मा की कितनी आंखें होनी चाहिए। जैसे कछुआ अपने अंतर मन से अपने बच्चों के साथ जुड़ा रहता है, वैसे हमारी कार्य कर्म करते वक्त नज़र होनी चाहिए। फिर हम किसी भी कार्य में जुटे हो, इसे हम मल्टीटास्किंग भी कह सकते हैं। पानी में होके भी नहीं है। या फिर जैसे परम पूज्य दाजी ने कहा है कि दूर होके भी दिल से जुड़ो, किसी भी कार्य करते वक्त खुद ही को छोड़ के दिल की आंखों से, आत्मा की आंखों से काम करना है। हम खुद से, स्व से कितना प्रेम करते हैं? क्या हम अपने परिवार से कितना प्रेम करते हैं? क्या उस प्रेम का झरना आपके आसपास भी बहता है या उसके पार, या फिर शहर, राज्य, देश, पूरी सृष्टि में? कृपया सोचिए, क्योंकि ये सोचना, इस पे अमल करना ही आज की ज़रूरत बन गई है। किसी भी कार्य को आगे बढ़ाने के लिए हमें अहंकार के एक एक फन को दूर करना पड़ता है, और वो भी प्रयत्नपूर्वक, प्रेमपूर्वक। और जब तक हम ये प्रेम दूसरों के हृदय तक प्रसारित करने के काबिल नहीं हो जाते, तब तक हमारी आध्यात्मिक प्रगति भी थम सी जाती है और ये खेल अनंत तक जारी रहता है। हमारा अस्थिर, कार्य रहित, उद्देश्य रहित बना रहना, इस स्थिति का हमारे आसपास तो असर होता ही है, लेकिन हमारे गुरु पर भी असर होता है, क्योंकि वे बेचैन रहते हैं जब तक हमारी प्रगति नहीं हो जाती। हमारी प्रगति के लिए वो हमसे भी ज़्यादा तत्पर है। आज पूरी दुनिया में मानवता को प्रेम पूर्वक हृदयों की ज़रूरत है, उस प्रेम की ज़रूरत है, उसके लिए सारे डॉट्स को कनेक्ट करने की ज़रूरत है, उस फुहार की ज़रूरत है, प्रेम की फुहार। आशा करती हूँ कि मेरी दिल की आवाज़ आपके हृदय तक पहुँच जाए। प्रेम की फुहार चले, रिम झिम रिम झिम, अनहत नाद कोई बजे, धीम धीम। दिल में तेरा प्यार पले, प्रेम से ये दिया जले, प्रेम की फुहार चले। धन्यवाद।